हेलो दोस्तों हमारे टूचोनेर पर आपका स्वागत है मेरा नाम सौरफ कुमार हुआ और जिस बिशय को लेकर जिस मुद्द्य को लेकर आपके बीचा पाए वो मुद्दा काफी गर्दिनों से गंबीर हो रहा है वो मुद्दा है बिहार करम चैर चैनायो की जो तिप्ती अस दिशना तर्विश्टरी प्राणमिक बृक्चा है और जिसको पेपर लिखुआ और लगातार चात्र अभियर्थी हम लोग काफी तीनों से अंधुलन कर रहे हैं लगातार से आयूब प्रसवसं के तरब से कोई भी उचित जवाब अभियर्थियों को नहीं दिया जा रहा ह निश्ची तुरूप से इंसार्य मुद्धों पर हमें एक छोटी सी विवरन आपके पास रखेंगे और छात्रों अवहर्थियों से कपिल करेंगे कि तीस जनवरी के दिन यानि आज के दिन जो महां अंदुरन की तैयारी है वो पूरी हो चुकी है बस छात्रों अवहर्थि ए बेहार कर्मचाई जाएंचाएँ चाएज का उसकर आयों ककशचानी के पास वहां पर आप आए और अपनी मूद्धियों को आपके जरुवत है किई Pegamundi कि पलतीकी दूतिक आयोगत प्रसासर के तरफ से कोई भी उचित जवाब नहीं दिया गया निश्ची तुरूप से जब चार जन्वरी को महांदुलन हुआ तो लागातार आपने देखा हुआ कि इस पकाई उसकी बीच में भी आंदुलन हुआ और उसी दिन जेयेस गंगवार सहाब प्रेस का रहते तीन बज़े शाम में उनने कहा कि कोई प्रस्ट पत्रली का मामला नहीं सामने है किसी ने फोटो कीच कर और दो आजय और बीजय खुद पास्ट होने के लिए उन्होंने इस तरह की कुकिलित को अंजाम दिया है निश्ची तुरूप स इस तरह के बाते राजी की आलाधिकारे द्वरा की गई और एक जो गठन हुआ आर्थिकर बाद एक आएक के टीम से एसाइटी का निश्ची तुरूप से उच्छामाच की इस पकार से चल रही थी आयोगर परसासन ये जबाब देने को दियार नहीं है आने वाले सवे में लगातार अंदोर अंदेज हुआ और चार जन्वली को जो महां अंदोर नहीं हुआ पटना कॉलेज से लेकर और डाक मंगला चो रहा है तक और डाक मंगला के बीच पहले ही निश्ची दूर्थ पे अभिहर्थियों को चात्रों को दोरह धब्रा कर माला गया इस पकार की ब लगातार उसके बाद हम लोग ने इंतजार किया लाको अभियर्थिव ने इंतजार किया कि आयोक और परशासन के तरफ से कोई उचित जवाब आएगा है लगातार जांच की जा रही है इस बास की पुष्टी हो रही है कि जांच की जारे है प्रंतु अभी तक मुख सर्ग केंद्र हैं जहां से कोईशन पेपर आउट हुआ और लगातार चातर अभियर्थि सरक पर है इस बात के लिए क्या फिर अंदुलन कैसे होगा निश्ची तुरूप से आज जो उद्देश है मेरा आपकी समक्षाने का उसूस का हुई एक ही मादर उद्देश है कि भारी से भारी संख्या में अब बीससी ओफिस आईए निश्ची तुरूप से हम अपनी आंदूलन में काम्याब होंगे लगातार सरकार और आयोग पर हम दबाव बना के रखे हुए हैं ये निश्ची तुरूप से जिस पकार के बाते हो रही है आयोग परसासन की तरब से हो कही न क लेख पोती का प्रयास है याद रख्ये लीपापोती खोने नहीं देंगे लगातार और छात्र भीरति सरक पर हैं और इस बाद के लिए सरकार को आगाह करा रहा है आयोग को आगाह कराना है विशाथ आथ्चात्युल की जो मांग है बिलकुल जायज है और कल जो तेस को जो किया है किस तरफ जांच ले जाना चाहिए अगर लीबा पोती का पड़ास चल रहा है तो निश्ची तुरूप से यह होने नहीं देंगे निश्ची तुरूप से लगातार चातर अभियती सरक पर है और आज ही कल हमने प्रेस कॉन्फरेंस किया गान ही मदान में प्रेस सारे मीडिया के साथ्यों को हमने बताया कि इस पकार की। ग्रीत और लगातार बिहार करुन जाए चैनियोग और बिहार के सारे जो एंप्रसन कंट्रक्टरनें बाडे एजनशी है कर रही आज आप सुबा से साम चार बेर तक क्लास बंद रखें और अपने जो स्टुडेंट हैं जो आपके विद्यारती हैं उनको आप बताएं कि आज का अंदोलन है बिल्कुल सामती पुरुबक प्रोटेस्ट होगा हम अपनी मांगों को लेकर वहीं बैठेंगे निश्ची आज एक वीडियो भी अप्रोट कर दे जाता जाया संख्या में वहां लोगा भेरती लोग जाया और अपनी मांगों को अपनी जो बात है उसको बुलंद करने का प्यास करें निश्ची तुरूप से मीडिया का भी काफी सवयूग मिल रहा है सारे मीडिया कर्मी से भी एक आ बिरात के पर्मुक पर्मुक सहरों में इस पकार के अंदोलन हुए निश्ची तुरूप से बिहार युभाओं को जिस पकार से दवाया जा रहा है प्रस्ट पतलिक करके और पैसा के नाम पर लोगों को एक सरगना एक जो गैंग सकरिये है उस गैंग का प्रदाफास होना न दो आयोग के बिश्च्ट अधिकारी इस तरह के लिवाप पोती करके और लगातार ब्यवस्ता में बदल बदलाव ला रहा है निश्ची तुरूप से आज आप लोगों को हाँ पर बीएससी ओफिस आईए अपने मांग जो अधिकार है उसको तेज करने का प्रयास की ताकि सरकार और आयोग इस बात पर बिवस हो जाए कि छात्रों के मांग बिलकुल जाइज है अधिक्त पाली के परिच्छा तेज की दूसरी पाली और चौबिस की पाली के परिच्छा को रद करना ही हमारा उद्देश है और उनको भी बात मानने पर बिवस होना पड़ेगा झाल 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 झाल